साथियों, Farmer Bande यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज बात करने वाले हैं मेस्सी फर्गुसन की, जो कि बहत्तर पचास power up काफ़ी सारी सीरीज़ है इसके अंदर, एक पावर पंच है, उससे पहले भी एक सीरीज़ आई थी इनकी, तो आज बात करने वाले हैं जब वो गई power up के बारे में। ये पचास एच पी कैटेगरी का ट्रैक्टर है दोस्तों, और काफ़ी ऊँचा, काफ़ी स्टाइलिश ट्रैक्टर बनाया है ये। कलर कॉम्बिनेशन बड़ा ही गजब है इस ट्रैक्टर का। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं फ्रंट से, तो लुक फ्रंट की देखें तो आपको जो फ्रंट से कुछ ऐसा देखने के नज़र आएगा कि फ्रंट में जाली दी गई है और जाली के साथ साथ दो हेलोजन लाइट होंगी और फ्रंट में इसका जो एयर क्लीनर दिया गया है और एक heavy duty bumper, company fitted heavy duty bumper मिलने वाला है, जिसकी जो लगभग सत्तर किलो का है वो दिया गया है। और फ्रंट बीच में आपको कंपनी की बैजिंग मिलने वाली है। जो फ्रंट एक्सल होगा इसका वो नॉन एडजस्टेबल एक्सल दिया गया है बैलेंसिंग रोड के साथ। लगभग अब हर ट्रैक्टर जो मेसी का है वो बैलेंसिंग रोड के साथ मिलने वाला है, यानी कि इसमें जो कटाई होगी वो बराबर होने वाली है, प्रॉपर होने वाली है और इसको जो आप आराम से एक उंगली के साथ भी इसकी जो है कटिंग कर सकते हो। वहीं अगर हम इसके टायरों की बात करें तो सात पचास सोलह के जो इसके अंदर आपको बड़े टायर मिलने वाले हैं और जो पिछले टायर होंगे वो चौदह नौ अट्ठाईस के होंगे। इसके अंदर आप ऑप्शन भी है, बड़े टायर अगर कोई किसान भाई लेना चाहे तो वो भी ले सकता है। अगर हम अब बात करें इसके इंजन की तो इसके अंदर आपको पचास एच पी सत्ताईस सौ सी सी और तीन सिलेंडर का बॉश कंपनी का जो है आपको इसके अंदर पंप मिलने वाला है। और इसका जो पावर स्टेयरिंग का ये ऑयल अलग मिलेगा आपको और जो नीचे डीजल फिल्टर दिए गए हैं दो, एक वाटर सेपरेटर आपको मिलने वाला है। रेडिएटर बात करें, रेडिएटर काफ़ी बड़ा दिया गया है, काफ़ी फिनिशिंग जो है इसकी वो बड़ी फिनिशिंग मिलने वाली है, जिससे कि ज़्यादा जो हवा होगी वो पास आउट होके कूलिंग का काम करेगी और ड्राइवर तक पहुंचेगी, जिससे कि जो ट्रैक्टर की जो कूलिंग है वो कम से ज़्यादा ज़्यादा हो और ट्रैक्टर कम गर्म हो और ड्राइवर लॉन्ग टाइम अपना काम करता रहे। रेडिएटर की बात करें, जो सॉरी अल्टरनेटर की बात करें, स्टार्टर मोटर के साथ इसका अल्टरनेटर दिया गया है और जो अल्टरनेटर है वो स्टार्टर मोटर है उसको ना कवर किया गया है ताकि उसके स्प्लैश प्रूफ रहे वो। और जिसका फ्यूल टैंक दिया गया है वो लोहे का फ्यूल टैंक दिया गया है जो कि साठ लीटर का होने वाला है। और इसके जो ब्रेक दिए गए हैं वो ऑयल इमर्सिड ब्रेक दिए गए हैं। वहीं पे कंपनी ने टैन लगाई दी गई है। टैन के अंदर जो है आपको इसकी मैक्स पीटीओ दी गई है जो कि किलोवाट में होगी इकतीस दशमलव आठ। और जो इसका एसएफसी दिया गया है स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन, वो दो सौ पैंसठ दिया गया है। ये सिंगल पीस बोनेट के अंदर आपको ट्रैक्टर मिलेगा, यानी कि इसको आप एक जो इधर ये देखेंगे, एक इधर बटन मिलने वाला आपको, स्विच मिलने वाला है, एक दूसरी साइड मिलेगा, जिससे कि आप इसको ओपन कर सकते हैं। अब मैं आपको इसको जो है ट्रैक्टर को ओपन करके दिखाऊंगा, जो अंदर आपको कुछ चीज़ दिखाने हैं कि ये कूलेंट है, कूल्ड है, वाटर कूल्ड है, क्या है, वो भी दिखा दें। सिंगल पीस बोनेट के अंदर आपको ट्रैक्टर मिलेगा और ये जो टैंक है इसका, फ्यूल टैंक, वो साठ लीटर का दिया गया है। और इस ट्रैक्टर की जो खासियत है कि पचास एच पी कैटेगरी में इससे ऊपर लिफ्ट कैपेसिटी अब तक किसी भी ट्रैक्टर में आपको नहीं मिलने वाली। जिसका कूलिंग सिस्टम है वो ऑयल्ड टाइप का दिया गया है और आप देख सकते हो कि जो फ़ैन है इसका वो भी काफ़ी सारी चौड़ाई जो उसकी काफ़ी बड़ा फ़ैन बनाया गया है इसका। और जो कूलेंट टाइप का इसका आपको मिलेगा ये ट्रैक्टर, फ्रंट में आपको एमरोन की जो है एमको की बैटरी मिलने वाली है। फ्रंट में है, वेट का काम करेगी, दूसरा चोरी होने से बचेगी। जो आजकल जैसे किसान भाई आजकल मील वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पे आपका ट्रैक्टर की जो बैटरी है वो सेफ्टी रहेगी। काफ़ी हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर बनाया है ये, यहाँ पे देख सकते हो। और ये जो ट्रैक्टर है, गियर बॉक्स की बात करें तो original side shift gear box दिया गया है इस ट्रैक्टर का। और ये ट्रैक्टर जो है ड्यूल क्लच के अंदर आपको मिलने वाला है। नीचे एक प्लेटफॉर्म मिलेगा ताकि आप इसके ऊपर पाँव रख के ट्रैक्टर के ऊपर जा सकते हैं। ये जो है पार्किंग ब्रेक दी गई है, जैसे गाड़ियों में दी जाती है बिल्कुल सेम वही आपको मिलने वाली है। सीट काफ़ी एडजस्टेबल सीट दी गई है इसकी। वहीं अगर हम ट्रैक्टर के ऊपर बैठ के बात करें तो काफ़ी ऊंचा ट्रैक्टर बनाया है, बहुत ज़्यादा ऊंचा है। पचास एच पी कैटेगरी में आपको महसूस होगा जैसे कि आपको साठ एच पी कैटेगरी का ट्रैक्टर चला रहे हो। मीटर की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो काफ़ी स्टाइलिश डैशबोर्ड बनाया है इसका और स्टीयरिंग भी काफ़ी स्टाइलिश बनाया है। डिजिटल एनालॉग टाइप का, यानी कि जो उसका मीटर है वो डिजिटल मिलने वाला है और जो उसकी पूरी की पूरी इंडिकेशन होगी वो एनालॉग टाइप की दी गई है। साइड में आपको एक मिरर मिलने वाला है, ये देखिए, देखिए तो आप ये मीटर चल गया और ये पूरी लाइटिंग वगैरह इसके अंदर आपको देखने को मिल रही होंगी। साइड में एक मिरर मिलेगा और एक हैंड रेस दी गई है। नीचे पूरा डैशबोर्ड काफ़ी चौड़ा डैशबोर्ड बनाया है और प्लेटफॉर्म देखें तो वो भी काफ़ी खुला ढीला प्लेटफॉर्म बनाया है। ऑयल में भी गया आपको इसके ब्रेक मिलने वाले हैं, पाँव की रेस दी गई है। Original side shift gear box है इसका ट्रैक्टर का, यानी कि अगर आपका हाथ कहीं भी भी हो, वो जब आप, आप वहाँ से हाथ हटाओगे तो वो सीधा जो है गियर बॉक्स के ऊपर ही आके रुकने वाला है। ये कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स के अंदर आपको ट्रैक्टर मिलने वाला है। नीचे लिफ्ट लॉक दिए गए हैं, यानी कि आप अगर इसकी स्पीड बता बढ़ाना चाहिए या कम करना चाहिए वो भी इसके लिए भी लॉक दिया गया है। ये नीचे से आप इसको एडजस्ट कर पाएंगे ट्रैक्टर के जो सीट दी गई है। अब वहीं पीछे से बात करें तो काफ़ी हैवी ड्यूटी जो पीछे बैक दी गई है वो काफ़ी हैवी ड्यूटी बनाई गई है। एक टूल होगा जो बिल्कुल आपकी सीट के पीछे होगा, यानी कि ड्राइवर की बिल्कुल पहुंच तक बनाया गया। एक रिफ्लेक्टर होगा, रिफ्लेक्टर दिया गया है ये। और ये जो आप देख रहे हो ये एक्स्ट्रा लाइटिंग के लिए दिया गया है। एक बोतल रखने के लिए पीछे गैस दी गई है, काफ़ी बड़ी टूल दी गई है। ये टापलिन को होल्ड करने के लिए दिया गया है।
रिवर्स पीटीओ में
रिवर्स पीटीओ के अंदर आपको ट्रैक्टर मिलेगा। ये डबल डिस्ट्रीब्यूटर दिया गया है इस ट्रैक्टर के अंदर, यानी कि आपको इसमें अलग से एसेसरी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
डबल डिस्ट्रीब्यूटर।
स्ट्रेट एक्सल के अंदर आपको ट्रैक्टर मिलने वाला है। एक इलेक्ट्रिकल सॉकेट मिलेगी, हैवी ड्यूटी आर्म्स दी गई है, जबकि आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि तेईस सौ के जी लिफ्ट कैपेसिटी दी गई है तो आर्म्स भी उसकी जो हैवी ड्यूटी होने वाली है। पीसीडीसी के पॉइंट दिए गए हैं दो, और पीछे की जो बैक है, सिक्स प्लेन दी गई है, काफ़ी मज़बूत दिया गया है, रिवर्स पीटीओ के अंदर आपको ये मिलेगा। वहीं अगर हम देखें तो इसमें ये पूरी इंडिकेशन वगैरह दी गई है ट्रैक्टर की। ये देखिए, काफ़ी मज़बूत ट्रैक्टर बनाया है पीछे से। ये जो लाइट दी गई है रात में अंधेरे में वगैरह में काम करने के लिए, काफ़ी अच्छी स्टाइलिश लुक, बिल्कुल जो कलर कॉम्बिनेशन है वो बड़ा ही गजब बनाया है इस ट्रैक्टर का। और दोस्तों जो इसकी ट्रैक्टर की एक्स शोरूम की बात करें, यानी कि इसकी प्राइस है वो सात लाख पैंतालीस हज़ार रुपये बताया गया है। और ये आपके एरिया के हिसाब से कम ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि हर स्टेट का, सॉरी, हर स्टेट का अलग अलग जीएसटी होता है, तो वो कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो अगर कोई किसान भाई इस ट्रैक्टर को लेना चाह रहा है तो मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में और ऑन स्क्रीन भी डाल दूंगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन उसको भी दबा लें ताकि आप तक नोटिफिकेशन टाइम से पहुंचती रहे। नमस्कार।